Friend, welcome to the COEP world YouTube channel. मैं हूं Swapnil और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं COEP PUNE के बारे में। तो इसकी टोटल इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो से कवर करेंगे। Maharashtra का सबसे ज़्यादा टॉप लेवल का कॉलेज और M H T C E T के स्कोर के ऊपर आपको टोटल जो टॉप लेवल का कॉलेज है उसमें सबसे अच्छा वाला कॉलेज रह सकता है COEP PUNE. तो मैं खुद COEP से मैकेनिकल इंजीनियरिंग से पास आउट हूँ फ्रेंड्स। मैं मेरे खुद के एक्सपीरियंस भी आपको इस वीडियो से बताने वाला हूँ। वेरी इन डेप्थ नॉलेज का सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो टोटल यूट्यूब के ऊपर ये रहने वाला है, क्योंकि मैंने खुद COEP में चार साल बिताए हैं फ्रेंड्स। चार साल COEP के हॉस्टल लाइफ भी जी है, तो मैं आपको हर एक क्रिस्टल एंड क्लियर पॉइंट करने वाला हूँ फ्रेंड्स। तो लास्ट तक वीडियो देखते रहिए, मैं मेरे खुद के एक्सपीरियंस के ऊपर भी बताऊंगा और मेरे जो अभी जूनियर्स है COEP में और जो जो स्टूडेंट इस चैनल के थ्रू भी गए हैं COEP में देख के भी, तो भी हम उनके सभी के जो एक्सपीरियंस है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स। लास्ट तक वीडियो को देखते रहिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करके ही वीडियो को देखिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट आपको आने वाले दिनों में इस चैनल के थ्रू मिलते रहेंगे। हम इसकी वन ईयर की कॉलेज की फ़ी देखेंगे, वन ईयर की हॉस्टल की फ़ी, फैकल्टी, लोकेशन, कौन कौन सी PLACEMENT के लिए कंपनी विजिट करती है, एवरेज पैकेज क्या है और ब्रांच वाइज PLACEMENT कैसी जा सकती है, फैसिलिटीज़ आपको क्या क्या मिलती है, स्टूडेंट सपोर्ट कैसा है, CAMPUS कैसा है और CUT OFF कितना जा सकता है। तो CUT OFF भी हम लास्ट तक देखने वाले हैं फ्रेंड्स। तो वेरी क्रिस्टल एंड क्लियर आपको सब इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है और जो भी डाटा हम इस वीडियो में यूज़ करने वाले हैं फ्रेंड्स वो कॉलेज ने खुद ने भी रिलीज़ किया हुआ है और मैं मेरे खुद के एक्सपीरियंस के ऊपर भी सब चीज़ें बताने वाला हूँ। मैंने खुद COEP की चार साल लाइफ जी है, चार साल हॉस्टल की लाइफ भी जी है, तो मेरे को भी सब चीज़ें पता है फ्रेंड्स। साथ ही साथ मेरे जो अभी जूनियर्स है COEP में उनसे भी मैंने इन्फॉर्मेशन ली है फ्रेंड्स, जूनियर से भी इन्फॉर्मेशन ली है और जो भी स्टूडेंट प्रीवियस ईयर के टॉपर्स थे उनके भी साथ हमने बात की। तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज के साथ आपको ये वीडियो मिलने वाला है। तो टोटल चीज़ें को हमने इसमें ध्यान में रखा है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करके ही देखिए चैनल को। हिस्ट्री देखी जाए तो हिस्ट्री क्या है देखिए अभी, तो COEP की जो हिस्ट्री है फ्रेंड वो सबसे ज़्यादा टॉप आपको मिलने वाली है, क्योंकि ये जो कॉलेज है वो 1854 को इस्टाब्लिश हुआ था। उसी हिसाब से आपको देखना है फ्रेंड्स, 1854 की इसकी ईयर ऑफ इस्टाब्लिशमेंट है फ्रेंड्स, 1854। क्योंकि अभी देखिए जैसे आप देख सकते हैं 1854 और जो इंजीनियर्स डे है वो भी जिनके ऊपर वो मनाते हैं फ्रेंड एम विश्वेश्वरैया, वो भी COEP से खुद पास आउट रह चुके हैं। तो उसी हिसाब से आपको देखना है। और जब अपना भारत देश इंडिपेंडेंट नहीं हुआ था फ्रेंड्स तो ब्रिटिश की गवर्नमेंट थी और ब्रिटिश को जब इंजीनियर की ज़रूरत पड़ी थी तो उन्होंने COEP को इस्टेब्लिश किया था। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि 1854 में ब्रिटिश गवर्नमेंट हुआ करती थी इंडिया में और उनको तब टाइम इंजीनियर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो उन्होंने पुणे में पूना सिविल कॉलेज इंजीनियरिंग ये स्टार्ट किया था। तो जो पूना का जो सिविल COLLEGE OF ENGINEERING है वो ही आगे जाके COLLEGE OF ENGINEERING PUNE बनता है फ्रेंड्स। तो COEP की जो सबसे ज़्यादा ओल्ड वाली जो ब्रांच है वो सिविल इंजीनियरिंग है। और जो सिविल इंजीनियरिंग जो ब्रांच थी वो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने स्टार्ट की थी, क्योंकि उनको तब बहुत ज़्यादा इंजीनियर की ज़रूरत पड़ पड़ रही थी फ्रेंड्स, इसलिए उन्होंने COEP को इस्टेब्लिश किया था। उसी हिसाब से देखना कितना ज़्यादा ओल्ड ये कॉलेज है, 1854 की इसकी ईयर ऑफ इस्टेब्लिशमेंट है फ्रेंड्स। उसी हिसाब से आपको देखना है। रैंकिंग देखी जाए तो ये जो हिस्ट्री में आपको बताता था फ्रेंड्स, हर एक टाइम में ईयर ऑफ इस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि जितना ज़्यादा कॉलेज ओल्ड रहेगा उतना उतनी ज़्यादा उस कॉलेज की ब्रांड वैल्यू रहती है। उस चीज़ को भी आपको देख ध्यान में रखना पड़ता है, क्योंकि ब्रांड वैल्यू रहती है मीन्स क्या होता है, जितना ज़्यादा ओल्ड वो कॉलेज है उतना ज़्यादा वो इस्टेब्लिश है, वेल इस्टेब्लिश कॉलेज है, और उतनी ज़्यादा अच्छी वाली कंपनीज उस कॉलेज को विजिट करती है। उसी हिसाब से आपको देख रहा है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, क्योंकि ईयर ऑफ इस्टेब्लिशमेंट भी आपके एडमिशन के टाइम मैटर करने वाली है। उसी हिसाब से आपको देखना है, क्योंकि न्यू कॉलेज अगर आता है तो उसको इस्टेब्लिश होने में थोड़ा टाइम लगेगा और उसके न्यू कॉलेज में कंपनी विजिटेड भी कम रहती है, तो उसी हिसाब से देखना है आपको। रैंकिंग देखी जाए फ्रेंड्स तो जो COEP की जो रैंकिंग है 2021 में एनआरआईएफ की रैंकिंग वो 52 है, वही 2020 की जो रैंकिंग थी वो 50 थी, ठीक है। तो रैंकिंग बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है COEP की, क्योंकि मैंने जब एडमिशन लिया था COEP में 2016 में, तब इसकी जो रैंकिंग थी फ्रेंड्स वो 18 थी, 18। तो टॉप 20 कॉलेजेस इन इंडिया में ये आता था, मैं आपको बता रहा हूँ टॉप 20 कॉलेजेस इन इंडिया हमारे टाइम ये आता था। उसके बाद इसकी रैंकिंग 26 हुई, उसके बाद इसकी रैंकिंग और ख़राब होती गई, अभी 2020 में 50 हुई, उसके बाद 2021 में अभी 52 है फ्रेंड्स। तो रैंकिंग इतनी कम क्यों हो रही है COEP की, वो भी हम अलग वीडियो में देखने वाले हैं, वह किसी अलग वीडियो में देखेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें डिस्कस करने वाले रहती है, क्योंकि एनआरआई बहुत ज़्यादा अलग अलग क्राइटेरिया के बेसिस के ऊपर किसी कॉलेज को रैंकिंग देता है फ्रेंड्स। वो लाइब्रेरी भी देखता है कॉलेज की कितनी बड़ी है और फैसिलिटीज़ भी देखता है, सब चीज़ें देखी जाती है कि कितने ज़्यादा स्टूडेंट पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए गए, अंडर ग्रेजुएट कितने, PLACEMENT कितने की हुई है, तो सब चीज़ें को वो ध्यान में रख के रैंकिंग देते हैं एनआरएफ की। तो वो किसी और वीडियो में हम देखेंगे। अभी आगे बढ़ने से पहले बता देता हूँ फ्रेंड्स, आपको MAHARASHTRA के किसी भी इंजीनियरिंग कॉलेज की इन्फॉर्मेशन चाहोगे तो सिर्फ अगर चैनल पे जाना है और प्लेलिस्ट को ओपन करना है और इंजीनियरिंग COLLEGE REVIEW वीडियो इस प्लेलिस्ट में आपने जैसे ओपन किया आपको सभी जो MAHARASHTRA के अच्छे वाले कॉलेज है उनकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट बोलते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में इस कॉलेज के ऊपर वीडियो बनाओ, उस कॉलेज के ऊपर वीडियो बनाओ। तो मैंने आपको बोल देता हूँ ऑलरेडी कि मैंने ऑलरेडी सभी जो अच्छे वाले कॉलेज है MAHARASHTRA के, सभी जो टॉप वाले इंजीनियरिंग कॉलेज है उनके रिव्यू वीडियो कवर किए हैं फ्रेंड्स। आपको सिर्फ चैनल पर जाना है, विजिट करना है, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके इंजीनियरिंग COLLEGE REVIEW वीडियो इस प्लेलिस्ट को ओपन करके देखना है। वहाँ से आपके हर एक प्रॉब्लम्स और डाउट क्लियर हो जाएंगे। वहाँ पे आपको हर एक जो अच्छा वाला कॉलेज है उसके टेन टेन मिनट के इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलते रहेंगे फ्रेंड्स। कॉलेज की फ़ी देखी जाए तो वन ईयर की जो कॉलेज की फ़ी है फॉर ओपन कैटेगरी वो नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ है फ्रेंड्स। तो ओपन कैटेगरी की जो फ़ी है वो नाइन्टी थाउजेंड है।
ओबीसी की फ़ी है इससे फिफ्टी परसेंट ही चलेगी, मीन्स फोर्टी फाइव थाउजेंड तक ओबीसी की फ़ी चलने वाली है, उसी हिसाब से आपको देखना है। और एस सी एस टी की फ़ी जनरली थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक आपको लगती है फ्रेंड, उसी हिसाब से देखना है। अभी एस टी की जो फ़ी है वो कम हो चुकी है, हमारे टाइम थोड़ी ज़्यादा रहती थी, और अभी दोनों भी जो फ़ी है वो अभी सेम लेवल तक आपको मिलने वाले हैं फ्रेंड्स। बाकी एन टी और ओबीसी की फ़ी जनरली सेम चलती है, और ओपन की जो फ़ी है वो नाइन्टी थाउजेंड तक चलेगी, उस हिसाब से आपको देख रहा है। और अगर हम कॉलेज की फ़ी की तरफ हम बढ़ते तो मैंने आपको बता दिया कॉलेज की फ़ी के बारे में। हॉस्टल की फ़ी हम देखते हैं फ्रेंड्स, हॉस्टल की जो फ़ी है वो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है। हॉस्टल की जो फ़ी है वो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है, उसी हिसाब से आपको देखना है। वन ईयर की हॉस्टल की फ़ी आपको मिले और हॉस्टल की फैसिलिटीज़ बहुत ही अच्छी है आपको फ्रेंड्स, मैं बता रहा हूँ। हॉस्टल आपको बहुत ही अच्छा और टॉप क्लास मिलने वाला है। मेस की फैसिलिटीज़ भी आपको बहुत ही अच्छी और टॉप क्लास मिलने वाली है। मेस के लिए आपको अलग से पे करना पड़ेगा, मीन्स आपको अलग से three thousand to four thousand per month pay करना पड़ता है, जैसे आप मेस लगाते हो। और मेस में आपको वेज फूड भी मिलता है और नॉन वेज फूड भी मिलता है। और हॉस्टल में आपको टोटल आर ओ वाटर फैसिलिटीज़ भी दी जाती है। बहुत ही ज़्यादा बड़ा हॉस्टल का COEP है। और बहुत ज़्यादा वीडियो, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट बोलते हैं कि COEP के बारे में वीडियो बनाए, तो मैंने ऑलरेडी फिफ्टी से ज़्यादा वीडियो COEP के बारे में बनाए हैं फ्रेंड्स। मैं जब इंजीनियरिंग में था तभी भी मैंने COEP के बारे में बहुत ज़्यादा वीडियो बनाए थे। आपको सिर्फ चैनल पर जाना है, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके COEP PUNE इस प्लेलिस्ट को ओपन करके देखना है फ्रेंड्स। वहाँ पे मैंने हर एक जो फेस्टिवल है COEP का वो कवर किया है। COEP का जेस्ट कैसा है, COEP में होली कैसी मनाई जाती है, COEP का हॉस्टल COEP कैसा है, COEP का COLLEGE CAMPUS कैसा है, COEP में मेरे एक्सपीरियंस क्या थे, COEP की जिम कैसी है, तो टोटल चीज़ें आपको वेरी डिटेल में अगर जान के लेनी होगी तो सिर्फ एक बार चैनल पे जाइए, विजिट कीजिए COEP PUNE, इस कॉलेज इस प्लेलिस्ट को ओपन करके देखिए, वहाँ से आपको COEP के बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी फ्रेंड्स। क्योंकि मैंने जो जो एक्सपीरियंस खुद किए वो भी मैंने ऐड किए उसमें, और जो जो फेस्टिवल COEP में मनाए जाते हैं, जो जो टेक्निकल फेस्टिवल रहता है वो भी सब चीज़ें उसमें ऐड किए हैं फ्रेंड्स। वो आपको ज़रूर जाके एक बार देख सकते हैं। फिफ्टी से ज़्यादा वीडियो मैंने बनाए थे। इसके बाद हम COEP में कौन कौन सी कंपनी विजिट करती है PLACEMENT के लिए, एवरेज पैकेज कितना जा रहा है, कौन सी ब्रांच आपको लेनी चाहिए और हाईएस्ट पैकेज कितना है, और इस कॉलेज का CUT OFF कितना जनरली जाता है, वो भी हम देखने वाले हैं फ्रेंड्स। लेकिन उससे पहले बता देता हूँ आपको, जनरली जो आपके M H T C E T के स्कोर के ऊपर या फिर आपके जे ई मेंस के स्कोर के ऊपर या फिर आपने डिप्लोमा किया होगा तो डायरेक्ट सेकंड ईयर के लिए MAHARASHTRA में आपको कौन कौन सा इंजीनियरिंग कॉलेज लग सकता है, इसकी टोटल फिफ्टी से ज़्यादा कॉलेज की लिस्ट आप COEP से मंगा सकते हैं फ्रेंड। COEP की टॉप एक्सपर्ट की टीम आपको आपके मार्क के बेसिस के ऊपर फिफ्टी प्लस कॉलेज की लिस्ट डिजाइन करके देने वाली है। हमारे पास ऑलरेडी फाइव ईयर प्लस काउंसलिंग का एक्सपीरियंस है। प्रीवियस फाइव ईयर में हमने मोर देन टेन थाउजेंड स्टूडेंट की भी काउंसलिंग की है फ्रेंड्स। तो COEP WORLD चैनल सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस वाला चैनल भी आप कह सकते हैं इन काउंसलिंग प्रोसेस और COLLEGE REVIEW वीडियो प्रोसेस में। तो टोटल टॉप क्वालिटी जो कंटेंट के साथ आपको टोटल टॉप एक्सपर्ट आके विद एक्सपीरियंस आपको हेल्प करने वाले हैं। तो आप आपके मार्क के बेसिस के ऊपर जरूर लिस्ट मंगा सकते हैं। उसी लिस्ट को आप आपके कैप राउंड या फिर एडमिशन राउंड में यूज़ करके टोटल कंपटीशन को बीट कर पाओगे फ्रेंड्स।
तो उसी हिसाब से आपको देखना है, लिंक जो है उसकी जो आपको डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके क्लिक करना है। टोटल इन्फॉर्मेशन को रीड करके COEP की काउंसलिंग फी पे करके COEP के टीम के साथ आप टोटली डिस्कशन कर सकते हैं फ्रेंड। तो ज़रूर लिस्ट मंगाइए और कंपटीशन को बीट कीजिए, या फिर आप COEP का VIP pack को भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि VIP pack आपको टोटल MAHARASHTRA में ओनली COEP world channel के ऊपर ही मिलने वाला है। बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूसिव कंटेंट ये रहने वाला है और इसे यूज़ करके आप टोटल गेम चेंज कर पाओगे फ्रेंड्स, क्योंकि टोटल टॉप क्वालिटी कंटेंट आपको इसमें मिलने वाला है और टोटल कंपटीशन को आप वेरी इजीली बीट कर पाओगे, क्योंकि इसमें आपको 50 प्लस कॉलेज की लिस्ट आपके मार्क के बेसिस के ऊपर एक्सपर्ट डिजाइन करके देने ही वाले हैं फ्रेंड्स। लेकिन साथ ही साथ टॉप कॉलेज कंपैरिजन ई बुक भी दिलेंगे, जिससे रीड करके आप कॉलेज को कंपेयर कर पाओगे। उसके बाद top college placement information e book भी आपको मिलने वाली है, जिससे रीड करके आपको किस कॉलेज की एवरेज PLACEMENT कितनी है, हाईएस्ट पैकेज कितना है, ये सब चीज़ें पता चल जाएगी। ब्रांच वाइज PLACEMENT कैसी है, ब्रांच कौन सी लेनी चाहिए आपको, ये चीज़ें आपको पता चल जाएगी। उसके बाद top college information e book, college की फ़ी, हॉस्टल की फ़ी, एलुमनी, सब चीज़ें क्लियर हो जाएगी आपकी। और COEP के मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सक्लूसिव वीडियोज़ भी आपको वहाँ पे मिलने वाले फ्रेंड्स। तो आपका हर एक प्रॉब्लम्स और हर एक डाउट हम सॉल्व करने वाले, टोटल टॉप एक्सपर्ट की टीम आपको आके हेल्प करने वाली है फ्रेंड। तो COEP का VIP pack का भी आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मोस्ट अफोर्डेबल प्राइस में आप इस टॉप क्वालिटी कंट्रोल को यूज़ कर पाओगे फ्रेंड्स। उस हिसाब से आपको देख रहा है हाईएस्ट जो पैकेज देखा जाए फ्रेंड्स COEP का वो 39 लाख का गया है और एवरेज पैकेज जनरली 7 लाख का है फ्रेंड्स। एवरेज पैकेज 7 लाख का है। लेकिन अगर मैं आपको बता देता हूँ तो जनरली अगर आपको एवरेज पैकेज देखना होगा फ्रेंड्स तो जनरली सीएस का पैकेज जनरली ज़्यादा ही जाता है। उसी हिसाब से आपको देखना है। कोर ब्रांचेस में अगर आप जाते हो तो कोर ब्रांचेस का जो पैकेज है वो 4 लाख टू 6 लाख इसके रेंज में ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को ऑफर किया जाता है। मीन्स मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल इंजीनियरिंग अगर आप ब्रांच लेते हो तो 4 लाख टू 6 लाख इसके बीच में जाते हो। और अगर आप कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच लेते हो तो आपका पैकेज जनरली मिनिमम पैकेज भी 6 लाख से ही स्टार्ट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को 10 लाख टू 12 लाख इसके बीच में पैकेज मिलता है फ्रेंड्स कंप्यूटर इंजीनियरिंग में। तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग में बहुत ही अच्छा पैकेज आपको मिल सकता है, हाईएस्ट पैकेज भी बहुत ही अच्छा आपको जनरली मिलता है इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग। तो अगर आपको आगे जाके प्राइवेट सेक्टर में ही जॉब करना है और अच्छे से PLACEMENT लेनी है तो आपके लिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग बहुत ही अच्छा ऑप्शन रह सकता है। कोर ब्रांचेस की तरफ आप तभी जाइए जब आपको आगे जाके अदर फील्ड में काम करना होगा। तो मीन्स अदर फील्ड मीन्स कैसे फ्रेंड्स, अगर आपको पब्लिक सेक्टर में काम करना है या फिर आपको इंडिया के ब्यूरोक्रेसी में काम करना है तो आपके लिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल बहुत ही अच्छे ब्रांचेस रह सकते हैं, क्योंकि जनरली मैकेनिकल और सिविल इंजीनियरिंग से बहुत ज़्यादा स्टूडेंट हर साल COEP से यूपीएससी को निकालते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि आपको वैसा इन्वायरमेंट मिलता है और सीनियर का सपोर्ट मिलता है। और COEP में आपको सी सैक क्लब भी मिल जाएगा अलग से। अगर आपको आगे जाके यूपीएससी करनी होगी तो सी सैक क्लब में आपको टोटल वो आपको गाइड करेंगे, क्योंकि हर साल 10 टू 12 स्टूडेंट यूपीएससी निकालते हैं, मैंने जैसे ऑलरेडी आपको बताया है COEP से ही। और बहुत ज़्यादा स्टूडेंट का अच्छा वाला रैंक भी आता है इन एमपीएससी एग्जाम, तो वो आ, आगे जाके आपको टोटल गाइड करते हैं फ्रेंड्स। तो उसी हिसाब से आपको देखना है आपको कौन सी ब्रांच लेनी है। मीन्स आपको कोर ब्रांचेस अगर आप लेते हो तो आप जनरली ब्यूरोक्रेसी की तरफ जा सकते हो, और अगर आप टेक ब्रांचेस लेते हो तो आपको PLACEMENT ही ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि सीएस में जनरली 12 लाख का पैकेज छोड़ के कोई भी आके जनरली ज़्यादा स्टूडेंट यूपीएससी नहीं करते हैं फ्रेंड्स। जिनको बहुत ही ज़्यादा ड्रीम रहता है वही करते हैं। तो मेरा एक फ्रेंड था, उसने 22 लाख का पैकेज छोड़ा था यूपीएससी करने के लिए। तो कुछ ऐसे भी चीज़ें होती है, अगर आपको करना ही है तो आप 22 लाख का भी पैकेज छोड़ सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट नहीं छोड़ते। लेकिन अगर हम सिविल, इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल से देखते हैं तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट आपको जनरली यूपीएससी की तरफ जाते हुए दिखने वाले हैं। और मेरा एक अदर एक फ्रेंड था फ्रेंड्स, उसका जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग से ही था, मीन्स हमारा एक सीनियर था, तो उसका जो गेट में उसने बहुत ही अच्छा रैंक निकाला। उसके बाद उसने आईओसीएल ज्वाइन की। आईओसीएल आपको जस्ट जनरल पता होगा, पब्लिक सेक्टर यूनिट। तो उसका जो पैकेज था उसमें 15 टू 16 लाख का मिला था फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा आपको पीएसयू में भी पैकेज मिलता है अगर आपका गेट में अच्छा रैंक आता है तो। और एक फ्रेंड था, अभी उसने इसरो को ज्वाइन किया है। तो कोर ब्रांचेस का बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको होने वाला है। अगर आपको इंडिया के जो अच्छे वाले इंस्टीट्यूट है उसमें भी आपको, और अगर आपको जाके काम करना होगा तो भी कोर ब्रांचेस बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है फ्रेंड्स। क्योंकि जो मेरा एक फ्रेंड था उसने अभी इसरो को ज्वाइन किया है, और एक फ्रेंड थी उसने डीआरडीओ को भी ज्वाइन किया है फ्रेंड्स। मीन्स आप देख रहे हो, आप डीआरडीओ में भी जा, जा सकते हो अगर आप कोर ब्रांचेस में लेते हो, मीन्स मैकेनिकल इंजीनियरिंग लेते हो तो आप डीआरडीओ में भी जा सकते हो। अगर आपको इसरो में जाना है तो आप इसरो में भी जा सकते हो। अगर आपको पीएसयू में जाना है तो पीएसयू में भी जाके आप अच्छा वाला जॉब ले सकते हो। उसमें भी आपको जनरली 15 टू 16 लाख का पैकेज जनरली मिलता है, और वो एक जनरली गवर्नमेंट जॉब जैसी ही फीलिंग आपको वहाँ पे मिलने वाली है। और आपको गवर्नमेंट जॉब में जैसी फीलिंग भी मिलेगी, और जनरली आपकी जो सैलरी है वो 1 लाख रुपीज़ तक भी जाती है फ्रेंड्स, 1 लाख से ज़्यादा भी जाती है। तो उसी हिसाब से आप देख सकते हैं आपको कौन कौन से चीज़ों में इंटरेस्ट है, उसी हिसाब से आपको ब्रांचेस को सिलेक्ट करना चाहिए। अगर आपको ओनली प्राइवेट सेक्टर में ही जाना है और वहाँ पे ही जाके जॉब करना है फ्रेंड्स, तो आपके लिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग सबसे ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इससे ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन आपको टोटल MAHARASHTRA में नहीं मिलने वाला। COEP में कंप्यूटर इंजीनियरिंग लीजिए, नहीं तो वीजेटीआई में ले लीजिए, नहीं तो पीआईसीटी में ले लीजिए। तो तीनों में से किसी भी कॉलेज को अगर आपने कंप्यूटर इंजीनियरिंग ब्रांच ली तो आपका पैकेज बहुत ही ज़्यादा बढ़ने वाला है। लेकिन अगर आपके इंटरेस्ट अलग है तो आपके लिए COEP में कोर ब्रांचेस बहुत ही अच्छे ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि उसमें आपको वैसा लेवल का एनवायरनमेंट मिलेगा, वैसे सीनियर का गाइडेंस मिलेगा, वैसे टाइप का सपोर्ट आपको मिलने वाला है फ्रेंड्स। उस हिसाब से आपको देखना है। मीन्स कोर ब्रांचेस का पैकेज देखा जाए तो 4 टू 6 लाख इसके रेंज में ज़्यादा से ज़्यादा, और जो टेक ब्रांचेस हैं उनका पैकेज जनरली बढ़ता है फ्रेंड्स। हाईएस्ट पैकेज 39 लाख का गया था। और कंपनी विजिटेड देखी जाए तो I B M, Idea, L N G, J S W, D C S, Mahindra, Jio, Nvidia, ऐसी बहुत ज़्यादा टॉप लेवल की कंपनीज जनरली कॉलेज को विजिट करती है फ्रेंड्स। तो को-, कोई भी आपको प्रॉब्लम आने वाला नहीं है। फैसिलिटीज़ देखी जाए तो library, computer lab, auditorium, gym, medical, hostel, cafeteria, ये सब चीज़ें आपको हॉस्टल CAMPUS और COLLEGE CAMPUS में जनरली मिलने वाली है। तो हॉस्टल CAMPUS में आपको जिम भी मिल जाएगा। हॉस्टल का CAMPUS बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, ऑडिटोरियम भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। लेकिन एक ही प्रॉब्लम आ सकता है कि COEP की जो लाइब्रेरी है वो बहुत ज़्यादा छोटी आपको लग सकती है फ्रेंड्स। COEP की लाइब्रेरी थोड़ी छोटी है, अभी न्यू लाइब्रेरी को वो कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, लेकिन उसके लिए आपको टाइम थोड़ा लगेगा। लेकिन अभी जो ओल्ड वाली जो लाइब्रेरी है वो बहुत ज़्यादा छोटी है और वो ऑडिटोरियम के बाजू में ही है फ्रेंड्स। तो ऑडिटोरियम का जो भी आवाज़ आता है वो लाइब्रेरी में भी आता है। तो COEP की मुझे सबसे जो बड़ी वाली एक ही प्रॉब्लम लगती कि उसकी जो लाइब्रेरी थी वो बहुत ज़्यादा छोटी थी फ्रेंड्स। उस हिसाब से आपको देखना है क्योंकि इतना ज़्यादा टॉप लेवल का कॉलेज है टोटल Maharashtra में, तो इतना ज़्यादा टॉप लेवल के स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं, तो जो लाइब्रेरी होनी चाहिए थी कॉलेज की वो सबसे ज़्यादा टॉप रहनी चाहिए थी फ्रेंड्स। क्योंकि अगर हम वालचंद कॉलेज की भी लाइब्रेरी के साथ COEP की लाइब्रेरी कंपेयर करते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि वालचंद कॉलेज की अगर आपने लाइब्रेरी देखी ना फ्रेंड्स तो आपको अलग ही वाली फीलिंग आने वाली है। क्योंकि आप गूगल पे जाके भी वालचंद कॉलेज लाइब्रेरी भी डायरेक्ट सर्च करते हो तो आपको एक पता चल जाएगा कि कितनी बड़ी उनकी लाइब्रेरी है। लेकिन एज़ कंपेयर टू COEP की लाइब्रेरी को आप देखते हो तो COEP की जो लाइब्रेरी है वो बहुत ही ज़्यादा छोटी आपको लगने वाली है। और छोटी भी रही थी तो भी, भी स्टूडेंट एडजस्ट करते थे फ्रेंड्स, लेकिन जो लाइब्रेरी के बाजू में ही आपको ऑडिटोरियम मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो ऑडिटोरियम में कोई ना कोई फंक्शन जनरली रहता है और वो फंक्शन का आवाज़ लाइब्रेरी में आता है। जो लाइब्रेरी में स्टूडेंट जो स्टडी करते हैं उनको हमेशा उसके हिसाब से डिस्टर्बेंस होता है फ्रेंड्स। और मैंने आपको ऑलरेडी जैसे बताया कि एनआरएफ रैंकिंग में लाइब्रेरी का भी क्राइटेरिया आता है कि कॉलेज की लाइब्रेरी कितनी बड़ी है और कितने अच्छे लोकेशन के ऊपर है, तो उसी हिसाब से एनआरएफ उसके ऊपर भी जज करता है कॉलेज को रैंकिंग को। तो ये भी एक फैक्टर है कि COEP की जो एनआरएफ की रैंकिंग है वो नीचे जाने में लाइब्रेरी का भी रोल हो सकता है। लेकिन अभी जो COEP की न्यू वाली जो लाइब्रेरी बन रही है फ्रेंड्स वो बहुत ही अच्छी और बड़ी बनेगी, लेकिन उसके लिए अभी टाइम है। लेकिन इतने साल जो COEP ने बताए बिताए फ्रेंड्स वो छोटे वाले लाइब्रेरी में ही बिताए फ्रेंड, वो भी आपको देखने की ज़रूरत है। बाकी आपको पढ़ाई करने के लिए बहुत ज़्यादा जगह COEP में मिल जाएगी। आपको M D H mechanical drawing hall मिल जाएगा, सिविल ड्राइंग हॉल मिल जाएगा। लेकिन जो लाइब्रेरी वाली फीलिंग रहती है फ्रेंड्स, जो आपको शांति मिलती है वहाँ पे, वो और जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि उस और जगह में आपको और कुछ ना कुछ चीज़ें तो भी चलती रहेंगी। उस हिसाब से आपको देखना है। बाकी मेडिकल जो फैसिलिटी है वो जनरली आपको हॉस्टल CAMPUS में मिल जाएगी और हॉस्टल का जो एरिया है वो शिवाजी नगर में है फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा लोकेशन आपको जनरली मिलने वाला है। सब चीज़ें आपको वेरी डिस्टेंस के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा पास ही आपको सब चीज़ें मिलने वाली है फ्रेंड्स। तो कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम आपको बाकी चीज़ों में नहीं आने वाला। और आगे हम इसका COEP OFF भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले बता देता हूँ फ्रेंड्स, आप COEP world का स्टडी VIP PACK को यूज़ करके टोटल कंपटीशन को बीट कर सकते हो M S T C E T exam, क्योंकि आपको इसमें बेस्ट स्ट्रेटजी बुक मिलने वाली है जिसके रीड करके आप वेरी इजीली कैसी स्ट्रैटेजी आपको अप्लाई करने की ज़रूरत है वो भी आपको पता चल जाएगा। क्योंकि मैंने मेरे खुद के एक्सपीरियंस भी इसमें ऐड किया है फ्रेंड्स। मुझे मेरे वक्त M S T C T exam में 183 मार्क मिले थे, उसके बाद फर्स्ट राउंड में मैकेनिकल इंजीनियरिंग मिलती है COEP में, तो कैसे मिली थी, कैसे मैंने स्टडी की थी, वो भी चीज़ें इसमें मैंने ऐड की है। प्रीवियस फायर में बहुत ज़्यादा टॉपर्स COEP world channel से जुड़े थे, बहुत ज़्यादा टॉपर्स की हमने काउंसलिंग की है, तो उनसे भी हमने क्वेश्चन किए थे, तो उनके भी एक्सपीरियंस टिप्स और स्ट्रैटेजी हमने इसमें ऐड किए। और M S T C E T के 10 full length mock test with solution with answer key with shortcut आपको इसमें मिलने वाले हैं, जिससे आपकी सिली मिस्टेक, एक्यूरेसी और टाइम मैनेजमेंट आपको पता चल जाएगी। M S T C T के I am P book के पीडीएफ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टॉप कॉलेज के cut off mark, top college के PLACEMENT INFORMATION E book और COEP WORLD के मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सक्लूसिव वीडियोस जो आपके हर एक प्रॉब्लम्स और डाउट को क्लियर कर देंगे और आपका M H T C E T का स्कोर और भी ज़्यादा लेवल तक बूस्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो COEP WORLD study VIP pack आपको टोटल गेम चेंजिंग रहने वाला है। टोटल हर एक प्रॉब्लम्स और हर एक डाउट का आपका सोल्यूशन इसमें आपको मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे जाके क्लिक करके हमारे वेबसाइट के ऊपर टोटल इन्फॉर्मेशन को रीड करके आप इसे बाय कर पाओगे फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में आप इसे यूज़ कर पाओगे। स्टूडेंट सपोर्ट देखा जाए तो anti ragging, query report, counselling service ये COEP में जनरली आपको मिलता है और स्ट्रिक्ट एंटी रैगिंग का जो रूल है वो COEP में फॉलो किया जाता है फ्रेंड्स। उसी हिसाब से आपको देखना है। और CAMPUS और CUT OFF की तरफ हम जाते हैं तो जो CUT OFF है फ्रेंड्स वो आपको प्रीवियस थ्री ईयर के CUT OFF का कंपैरिजन करके और एनालिसिस करके भी मैं बताने वाला हूँ। और जो सबसे ज़्यादा टॉप लेवल की ब्रांच है COEP की वो सी एस, उसके लिए हम CUT OFF देखेंगे। और बाकी आपको इन डेप्थ CUT OFF बाकी ब्रांचेस का देखना होगा तो आपको COEP WORLD के सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो ज्वाइन बटन है वहाँ पे ऊपर मिल जाएगा। तो ज्वाइन बटन के ऊपर आप ज्वाइन करके MAHARASHTRA के जो अदर वाले अच्छे वाले कॉलेज है, टॉप वाले कॉलेज है, उनके भी CUT OFF के वीडियो देख पाओगे। तो सी एस ब्रांच के लिए हम CUT OFF देख रहे हैं, प्रीवियस थ्री ईयर का CUT OFF का कंपेरिजन करके और एनालिसिस करके राउंड वन का मैं आपको CUT OFF बता रहा हूँ, जिससे आपको वेरी एक्यूरेट रेंज एक पता चलने वाली है फ्रेंड। तो सी एस के लिए ओपन के लिए ninety nine point eight eight percentile आपको मिलेंगे, ओबीसी के लिए ninety nine point seven zero percentile आपको जनरली लगने वाले, एससी के लिए ninety eight point six three percentile, ST के लिए ninety five point six zero percentile, NT या फिर वीजे से आप हो गए तो ninety nine point seven zero percentile तक आपको जनरली स्कोर लगने वाला है। अगर आपको राउंड वन में कंप्यूटर इंजीनियरिंग ये ब्रांच चाहिए जो कि सबसे ज़्यादा टॉप लेवल की ब्रांच है, प्रीवियस थ्री ईयर का CUT OFF का कंपैरिजन करके और एनालिसिस करके मैं आपको बता रहा हूँ। ओपन के लिए ninety nine point eight eight percentile, OBC के लिए ninety nine point seven zero percentile, SC के लिए ninety eight point six three percentile और एसटी के लिए ninety five point six zero percentile, NT या फिर वीजे से आप होगे तो ninety nine point seven zero percentile आपको लगने वाले हैं फ्रेंड्स। सबसे ज़्यादा टॉप लेवल का कॉलेज है MAHARASHTRA का और सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन रहती है, उसी हिसाब से आपको देखना है। बाकी इस कॉलेज का CAMPUS का वीडियो आपको COEP WORLD के इंस्टाग्राम अकाउंट पे मिल जाएगा और चैनल के ऊपर भी मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो आपको जरूर लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी इंस्टाग्राम अकाउंट पे, वहाँ पे जाके क्लिक करके फॉलो करके आप देख पाओगे। और अदर जो MAHARASHTRA के अच्छे वाले कॉलेज के CAMPUS है वहाँ पे हमने अपलोड करके रखे, या फिर आपको ज्वाइन बटन के थ्रू भी हेल्प हो सकती है। बाकी फिफ्टी प्लस कॉलेज की लिस्ट आपके मार्क के बेसिस के ऊपर जरूर मंगाए और कॉम्पिटिशन को बीट कीजिए। और COEP WORLD का स्टडी VIP PACK का आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, मॉक टेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं और टोटल कॉम्पिटिशन को आप बीट कर पाओगे। इतने अच्छे वाले कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है अगर आप अच्छे से पढ़ाई करते हो तो। किसी भी कॉलेज की इन्फॉर्मेशन चाहोगे तो सिर्फ बार चैनल पर जाना है, विजिट करना है और इंजीनियरिंग COLLEGE REVIEW वीडियो इस प्लेलिस्ट को आप ओपन करके देख सकते हैं। COEP के बारे में और वीडियो आपको देखने होंगे तो चैनल पर जाके विजिट करके COEP PUNE इस प्लेलिस्ट को ओपन करके आप देख पाओगे। वहाँ पे आपको फिफ्टी से ज़्यादा वीडियो COEP के बारे में मिल जाएंगे। इस वीडियो को आपने हर एक फ्रेंड के साथ जरूर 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 शेयर कर दीजिए ताकि उसकी भी कुछ इस वीडियो से हेल्प होनी चाहिए। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर हिट करके रखें फ्रेंड्स, क्योंकि आने वाले पास से वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहेंगे और आपके प्रॉब्लम्स और डाउट ऐसे क्लियर होते रहेंगे friends. So thank you very much.